हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, आज हम b.ed द्वितीय वर्ष चतुर्थ प्रश्न पत्र जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 57। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। औद्योगिक क्रांति एवं नगरीकरण किस प्रकार पर्यावरण को प्रभावित करते हैं? यह आपके डीडी यूनिवर्सिटी 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि अगर हम बात करें पर्यावरण प्रदूषण की तो ये ही मेन रीजन है, औद्योगिक क्रांति ही मेन रीजन है पर्यावरण के प्रदूषण का। तो चलिए देखते हैं उत्तर। पूरे विश्व में विशेषतः जहाँ जहाँ औद्योगिक क्रांति या औद्योगिक प्रगति हुई है, वो जहाँ जहाँ औद्योगिक प्रगति की वजह से विकास हुआ है, वहाँ वहाँ अनेक देशों के लोग ग्रामीण क्षेत्रों से पलायन कर शहरों शहरों की ओर आ रहे हैं। किसी भी देश की खुशहाली वहाँ के लोगों का रहन सहन, खाना पानी, शिक्षा, चिकित्सा सुविधा आदि इस बात पर निर्भर करती है कि वहाँ की आर्थिक स्थिति कैसी है। तो दोस्तों, औद्योगिक क्रांति शुरू कैसे हुई? जब देश की जनसंख्या बढ़ने लगी तो लोगों की आवश्यकताएँ बढ़ी और धीरे-धीरे करके उद्योग धंधों का विकास हुआ। इस तरह से औद्योगिक क्रांति आई और जिस तरह से औद्योगिक क्रांति आई तो धीरे-धीरे लोगों के पास आर्थिक स्थिति मजबूत हुई और लोगों का रहन-सहन भी उच्च हुआ। तो जहाँ पे औद्योगिक क्रांति हुई वहाँ पे नगरीकरण भी हुआ और साथ ही जो गांव के लोग थे वो शहरों में आकर बसने लगे। तो इस तरह से शहरों की जनसंख्या भी धीरे-धीरे बढ़ रही थी। औद्योगिकीकरण ऐसी ही एक चरण है जिससे देश को आत्मनिर्भरता मिलती है और व्यक्तियों में समृद्धि की भावना जागृत करती है। इस औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप लोगों में एक मोटी विचारधारा बनी कि शहरों में जीवन यापन हेतु यथेष्ट कार्य मिलता है, रहने और खाने पीने की अत्यधिक सुविधा है, मनोरंजन के भरपूर साधन है तथा इसके साथ साथ लोगों के लिए चिकित्सा सुविधाएं तथा बच्चों को उचित सुविधा उपलब्ध है। निसंदेह गांव में दिन प्रतिदिन बढ़ रहे अभाव, जीवन की असुरक्षा, संचार और यातायात के असीमित साधनों ने भी वहां के लोगों को शहर की ओर मोड़ा। तो दोस्तों, एक तरह से यहाँ पर हम देखें जो रहने खाने पीने की अत्यधिक सुविधा थी वो नगरों में थी और कहने का तात्पर्य ये है कि जहाँ लोगों के लिए सुविधा नहीं थी वो था ना वहाँ पे सड़कें थी, ना ही अच्छे विद्यालय थे अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए। तो इन सब चीज़ों की वजह से भी लोग नगरों की तरफ प्रस्थान किए। दोस्तों, अगर हम अपनी बात करें तो शायद यह यही रीज़न हम लोग के लिए भी था कि हमारे पेरेंट्स ने शहर की तरफ रुख करके शहर में घर बनवाना, फिर बच्चों की पढ़ाई की व्यवस्था करना, तो ये सारी चीज़ें यही रीज़न होता है कि जब हमें उच्च शिक्षा की बात, गाँव में हम हाई स्कूल इंटर तक तो पढ़ सकते हैं, लेकिन उसके बाद जब उच्च शिक्षा की बात आती है तो उसके लिए हमें शहरों की तरफ ही आना पड़ता है। आगे हम देखते हैं, इसके साथ साथ लोगों के लिए चिकित्सा सुविधाएँ तथा बच्चों की उचित सुविधा उपलब्ध है। ये सारी चीज़ें कहाँ पे हैं? नगरों में हैं। निसंदेह गाँव में दिन प्रतिदिन बढ़ रहे अभाव, जीवन की असुरक्षा, संचार और यातायात की असीमित साधनों ने भी वहाँ के लोगों को शहर की ओर मोड़ा, क्योंकि शहरों में सारी व्यवस्था थी, चिकित्सा की व्यवस्था थी, शिक्षा की व्यवस्था थी। यही रीजन था लोग शहरों की तरफ प्रस्थान करने लगे। लेकिन इस परिवर्तन ने कई पर्यावरणीय समस्याएँ उत्पन्न कर दी। इसी तरह से जहाँ औद्योगिक प्रगति हुई, उसके साथ साथ इसका संबंधित परिणाम प्रदूषण भी साथ ही नियत है। यद्यपि मोटे तौर पर इस क्षेत्र के प्रदूषण को हम वायु प्रदूषण के रूप में लेते हैं, पर यह वास्तव में सामान्य से अधिक भयावह है। दोस्तों, अगर हम बात करें जैसे जैसे लोगों का नगरों की तरफ पलायन हुआ, नगरों की भीड़ भी बढ़ी, यातायात के साधन बढ़े, वाहनों के साथ वाहन बढ़े, तो एक तरह से जो ध्वनि प्रदूषण था, वायु प्रदूषण था, धुएँ धूल मिट्टी की वजह से, तो ये सब चीज़ें धीरे धीरे बढ़ती गई। अब हम देखते हैं औद्योगिक क्रांति पर्यावरण को निम्नलिखित रूप से प्रभावित करती है। नंबर वन है आपका वायु प्रदूषण। किसी भी उद्योग की मशीनों को चलाने के लिए ऊर्जा उत्पादन तथा कच्चे माल की निर्धारित क्रिया के फलस्वरूप जो भी उत्सर्जन होता है उसका गैसीय भाग चिमनियों से निकलता है। इन चिमनियों से हानिकारक पदार्थ जब वायुमंडल में उत्सर्जित होते हैं तो प्रदूषण फैलाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें वायु प्रदूषण की, तो वायु प्रदूषण आज जैसे ही औद्योगिक धंधों का विकास हुआ, बड़े-बड़े उद्योग लगाए गए, तो इससे जो कल कारखाने थे उनसे निकलने वाला धुआँ जो था वो वायु को प्रदूषित कर रहा था। उससे निकलने वाली जो गैसें थी वो भी वायु प्रदूषण का कारण थी, और साथ ही जो मोटर वाहन थे उनसे निकलने वाले धुएँ भी वायु को प्रदूषित कर रहे थे। तो एक तरह से देखा जाए जिस जैसे जैसे औद्योगिक धंधों का विकास हो रहा था, वाहनों का भी विकास हो रहा था और जनसंख्या भी तीव्र गति से बढ़ रही थी, तो ये सारे रीजन थे वायु प्रदूषण के। अब हम देखते हैं जल प्रदूषण। जिन उद्योगों में जल का उपयोग होता है वहाँ पर उपयोग के बाद बहिर्स्राव को बाहर निकाल दिया जाता है। निसंदेह इसमें अनेक विषैले पदार्थ मिले होते हैं। यदि यह सीधे ही नदियों या तालाबों में डाल दिया जाता है तो इन जलाशयों का पानी पीने योग्य नहीं रहता है।
अनेक पशु, जलचर पक्षी अकाल मौत मर जाते हैं या अनेक रोगों से ग्रस्त हो जाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर देखें जल प्रदूषण की बात करें तो जल प्रदूषण जो कारखानों से निकलने वाला गंदा पानी है उसको नदियों में डाल दिया जाता है, जिससे जो नदी है, एक तरह से नदी में जो जलीय जीव जंतु हैं उनके अस्तित्व पर खतरा हो जाता है, क्योंकि वो जो पानी होता है इतना ज़्यादा विषैला और गंदा और बदबू करता है कि उसके पास से गुजरने पे भी आपको अपनी नाक बंद करनी पड़ती है। दोस्तों, मुझे आज भी याद है जब हम हमारे गांव में जब हम थे तो गांव से जब हम अपने स्कूल के लिए जाते थे तो रास्ते में एक नदी पड़ती थी, जिसमें उसमें गन्ने की एक मिल थी। गन्ने की मिल से जो गंदा पानी नदी में बहता था वो इतना ज़्यादा दूषित होता था, वो इतना ज़्यादा बदबू करता था कि हमें अपनी नाक बंद करके वहाँ से गुजरना पड़ता था। तो जो हम उसके बगल से गुजरने पे नाक बंद कर रहे हैं तो उसमें जो जलीय जीव जंतु होंगे उनके लिए भी तो वही जो कि उनका एक घर है, उसमें उनके लिए बहुत ही ज़्यादा एक तरह से उसमें जलीय जीव जंतु मछलियाँ सब मर जाती थी। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं निसंदेह इसमें अनेक विषैले पदार्थ मिले होते थे और यदि यह सीधे ही ये नदियों या तालाबों में डाल दिया जाता है तो इन जलाशयों का पानी पीने योग्य नहीं रह जाता है। तो दोस्तों, उस समय जो पशु होते थे वो भी उस पानी को नहीं पीते थे। जो आसपास के जो चरवाहे होते थे अपनी भैंसों को लेकर, गायों को लेकर वहाँ जाते थे तो वो भी उस पानी को नहीं पीती थी, क्योंकि वो पानी देखने में भी गंदा था और इतना बदबू कर रहा था। अनेक पशु, जलचर पक्षी अकाल मौत मर जाते हैं या अनेक रोगों से ग्रस्त भी हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आप गन्ने के जूस की बात करें तो आपने देखा होगा गन्ने का जूस रहता है ब्राउन, लेकिन जब हम चीनी या शक्कर खाते हैं तो वो शक्कर बिल्कुल वाइट होता है। तो कैसे वाइट होता है? उसमें अलग-अलग केमिकल यूज होते हैं, अलग प्रोसेसिंग के द्वारा अलग-अलग केमिकल का यूज करके उसको वाइट बनाया जाता है। तो वो जो वाइट बनाने का प्रोसेस होता है उसमें जो केमिकल बाहर निकलते हैं वो नदियों में आते हैं और वो नदियों को दूषित करने की वजह से ही जो जलीय जीव जंतु हैं वो मर जाते हैं। आगे हम देखते हैं यहाँ पर नंबर थ्री है भूमिगत जल प्रदूषण। सतही जल की कमी के कारण जल भूमिगत जल का दोहन इस गति से हो रहा है कि पानी का स्तर निरंतर गिरता जा रहा है। दोस्तों, अगर हम देखें जो सतह पे जल है वो उसकी कमी हो गई है तो लोग भूमिगत जल का उपयोग कर रहे हैं और जिसकी वजह से जो भूमिगत जल का स्तर वो धीरे-धीरे गिरता जा रहा है। वहाँ भी जल के अनेक प्रकार के संकटमय और विषैले रसायनों से मिश्रित हैं, जिसके पीने के लिए भी उस पानी का उपयोग उपयुक्त नहीं लगता। भारी उद्योगों का यूं ही निस्तारण करने की प्रक्रिया इसके लिए दोषी है।
दोस्तों, अगर हम बात करें जो जल कारखानों के माध्यम से गंदे जल एक तरह से नदियों में छोड़े जाते हैं या हमारे नालों में छोड़े जाते हैं, वो धीरे धीरे सतह के माध्यम से सोख के नीचे चले जाते हैं। तो उसमें जो केमिकल होता है वो भी पानी नीचे जाके मिल जाता है या एक तरह से वो सतह में जाके धीरे धीरे रिस के पहुँच जाता है। तो उस वजह से जो सतह का जल है वो भी दूषित हो रहा है। तो वो जब पानी हम पीते हैं तो उससे अलग अलग तरह के रोग होते हैं। यहाँ पर देखिए नंबर फोर पॉइंट है, उद्योगों के बहिर्स्राव से पेड़ पौधों की बर्बादी। कई प्रकार के उद्योग जिनमें जल की मात्रा का उपयोग अधिक किया जाता है, वह अपने कारखानों के बहिर्स्राव को बिना उपचार के ही नदी में खाली ज़मीन पर या खेतों में निकाल देते हैं। तो दोस्तों, एक तरह से देखें, जो खाली ज़मीनें होती हैं या जहाँ पर खेत होते हैं, वहाँ पे ले जाके ये जो गंदे कचरे निकलते हैं कारखानों से या गंदे पानी निकलते हैं, उसको जाके वहाँ पे डाल देते हैं। तो उस वजह से वहाँ की जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा एक तरह से बंजर हो जाती है, कह सकते हैं। और जो बिना उपचार के किया हुआ जल खेतों में पहुँचता है और वहाँ के फसल को नष्ट कर देता है और किसान असहाय होकर रह जाते हैं। तो दोस्तों, एक तरह से जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं वो अपनी कारखानों से इस तरह के गंदे कचरे को खेतों में डाल देते हैं या फिर कह सकते हैं हम नदियों में डाल देते हैं या खुले जगहों पे डाल देते हैं। तो उस वजह से एक तरह से वो गंदगी पूरी जो धरती है उसको बर्बाद कर देती है। अब हम देखते हैं नंबर फाइव, उद्योगों से जनहानि। अलग अलग प्रकार के उद्योगों से अलग अलग प्रकार से उत्सर्जन होते हैं, जिससे अनेक प्रकार के रोग फैलते हैं और उनसे न जाने कितने लोग अपनी जीवन लीला को खो बैठते हैं। तो दोस्तों, एक तरह से हम देखें जो उद्योगों से जन हानि होती है उसमें क्या होता है, अलग अलग प्रकार के उत्सर्जन होते हैं उद्योगों से और उनमें से अलग अलग प्रकार के रोग भी फैलते हैं और उस रोग की वजह से बहुत सारे लोगों की मौत हो जाती है। दोस्तों, अगर हम बात करें आज भी जो उद्योग धंधे हैं उनके आसपास गरीब लोग झुग्गियों में रहते हैं, तो वो वो जो आसपास की गंदगी है वो उन्हें बीमारियों की चपेट में ले लेती है और उनके पास धन की कमी होने की वजह से वो अपना इलाज नहीं करा पाते हैं और उनकी मौत हो जाती है। आपने अभी जल्द ही न्यूज़ में देखा था कि जो कारखाने होते हैं उनमें गैस रिसाव की वजह से भी कभी-कभी जो आसपास के लोग होते हैं बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, उनकी मौत भी हो जाती है। तो ये सारी घटनाएँ होती रहती हैं। तो इससे कहीं ना कहीं इसमें हम कह सकते हैं जो मालिक के कारखाना मालिक होते हैं उन्हें अपने इन सारी चीज़ों पर नियंत्रण रखना होगा और साथ ही इनका रख रखाव अच्छे ढंग से करना होगा। जो भी फैक्ट्री से निकलने वाले गंदे कचरे होते हैं, उनको रिसाइकल करके यूज करना होगा, तभी अगर शुद्ध करके ही उन्हें डालना होगा। तो एक तरह से यहाँ पर हम देखें, इस प्रकार कहा जा सकता है कि जो औद्योगिक क्रांति से वातावरण अधिक प्रदूषित हो रहा है। दोस्तों, एक तरह से जो उद्योग धंधे हैं, इसके पहले अगर हम बात करें, जब हमारे पूर्वज बहुत ज़्यादा औद्योगिक क्रांति नहीं थी, तो जब हमारे पूर्वज थे वो सादा जीवन जीते थे, सादा जीवन और उच्च विचार जिसे कहते हैं, जहाँ पर वो अपनी थिंकिंग को तो आध्यात्मिक तरफ, ईश्वर ईश्वर के गुणगान में और इस तरह के उनका जो रहन सहन था वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल था। लेकिन आज औद्योगिकीकरण की वजह से लोग, लोगों का जीवन बहुत ही ज़्यादा बिजी हो गया है, लोग बहुत ज़्यादा भाग दौड़ हो गई है और इस प्रकार नगरीकरण से अनेक समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। जैसे पीने के स्वच्छ पानी की कमी हो गई है, व्यस्ततम जीवन हो गया है, जलवायु, वाहन और ध्वनि प्रदूषण की अधिकता हो गई है। देखिए, स्वार्थी और अवसरवादी जीवन हो गया, अनजाना अनभिज्ञ पड़ोसी, पीने के पानी का समुचित मात्रा में अभाव हो गया। तो दोस्तों, एक तरह से अब सारी कमियां हो रही हैं। क्यों हो रही हैं? क्योंकि हम कहीं ना कहीं प्रकृति को निगलेक्ट कर रहे हैं। प्रकृति की जो भी जो भी संसाधन प्रकृति ने हमें दिया है, उन सारी चीज़ों का उपयोग हम गलत ढंग से कर रहे हैं। तो इसका खामियाजा तो हमें भुगतना ही पड़ेगा कहीं ना कहीं, बाढ़ के रूप में, सूखा के रूप में, अकाल के रूप में। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिएगा। इसी तरह से अपना पढ़ाई जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. दोस्तों, यहाँ पर हम आपके लिए वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और साथ ही दोनों जो भी कंपलसरी पेपर पढ़ाए गए हैं और टेलीग्राम चैनल पर भी आपको BEdClasses के नाम से इन सारे वीडियोज़ की लिंक मिल जाएगी। तो आपको जहाँ भी सूटेबल लगे वहाँ से आप पढ़ाई करिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।